दोस्तों हम सभी के घरों के अंदर में Wi-Fi networks रहता है बट उसके बावजुद भी हम लोग परिशान हो जाते हैं कि Wi-Fi की connectivity नहीं मिल पाती है दोस्तों इसी चीज़ को दूर करने के लिए मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं वाई-फाई मेश सिस्टम या फिर आप बोल दीजे की होल होम वाई-फाई सिस्टम के बारे में नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है पल्लव और मैं आपको स्वागत करता हूं अपने इस चैनल तक है जेक वाई-ट के अंदर दोस्तों आज जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोगों को connectivity issue face करना पड़ता है क्योंकि आपको वाई-फाई की स्ट्रेंथ फुल है बट आपको कम्निकेशन के लिए आपको प्रॉपर आपको स्ट्रेंथ नहीं मिल पाती है तो दोस्तों ऐसा क्यों होता है तो वाई-फाई राउटर है वो आपका हॉल के अंदर में ह अब आप क्या करेंगे दोस्तों कि उस वाई-फाई आपने आउन किया तो उसके बाद में आप तीन या चार्ज जितना भी आपके नमबर ओव डिवाईस आपने कनेक्ट कर लिए आपका स्पीड मान लेते हैं 25 MPPS है आप अगर कीचन में हैं और आप यूट्यूब पे क्या होता है क्या होता है दोस्तों जब आपका वाई-फाई जब एक स्प्रेड करता है इन दर फॉर्म ऑफ रीडियो वेवस वह आपका 2.4 GHz उसका फ्रिक्वेंसी होता है बट आजकल बहुत से राउटर आ रहे हैं जो आपको 5 GHz तक आपको सिगनल की स्टेंज वाल को या उस दिवार को या कह दीजिए गेट को या विंडो को क्रॉस करके उसको अंदर आना पड़ता है जिसके चलते आपका नेट जो है वो बफिंग करता है वही अगर आप गेट ओपन कर देंगे तो आपको जो पहले माल लेते हैं आपको 2 Mbps आरा था तो उससे अप तो बर होता जा रहा है दीरे दीरे आपका मैश वाइफाई वो दिए या होम वाइफाई यह क्या करता है यह डिरेक्ली आपका कनेक्ट होता है मॉडम के साथ में एंड शीरीज ओं सेटेलाइट मॉड्यूज और नोर्स यानि कि एक आपका राउटर रहेगा आपका मॉडम को देडिया आपने क्या कर लिए यहां से आपको एक लेंग के बलेला है और आपको encode में करेक्ट вами करंड है मेरे पास में Google का नएट मेरे पास के अंदर में Google का मिनी है या Google नैस्ट है मेरे पास में Wip I मैं उसमें एक i voltar के मैं human के दान अबी क्या होगा दूस्तों जा Ben मैं एक नोड के अंदर में उस केवल को इंसर्ट कर दूगा तो उसके साथ के जितने भी मेरे पास नवा ली जे तीन नोड और हैं उसके साथ में तो जितने भी आपका नोड रहेगा, वह केवल एक यही यानिकि सिंगल वायलेस नेटवर्क के साथ में जुड़ा रहेगा, और और शेयर करेगा सेम SSID, SSID जिसको बोलते हैं हम Service Set Identifier, जिसके चलते क्या होगा, आपको Seamless Connection मिलेगा, और उसके साथ साथ में आपका जो नोड होता है, यानि कि एक, दो, तीन आपने जो भी Connect कर रखे हैं, वो क्या करेगा, आपको एक Best Channel सर्च करेगा, और उसके लिए Best Path आपको wirelessly connectivity प्रोवाइड करेगा, जिससे कि आपको कहीं पर आपको lag नहीं करने को, lag देखने को नहीं मिलेगा, यानि कि जैसा मान लेते हैं कि मेरे पास में एक Internet है, ठीक है, Internet, Internet के बाद में आपने लगा दिया आपना Node 1, Node 2, Node 3, ठीक है, तो उसका जो strength रहेगा, Node 1, Node 2, Node 3 पूरा 100% रहेगा, आपको strength कम मिलेगा, लेकिन यही अगर हम normally हम लोग क्या करते हैं, जो हमारे Wi-Fi routers रहते हैं, उसके साथ में हम range extender डाल देते हैं, अब range extender कैसे work करेगा, तो मान लीजे, यह मेरे पास में जो modem है, इसके साथ में मैंने Wi-Fi router लगाया, उस Wi-Fi router के साथ में मैंने एक और लगा लिया अपना range extender, अभी देखिए दोस्तों यहां पर तीन काम हो गया, पहले आपको network इसमें आया, उसके बाद में आपने Wi-Fi router को connect किया, और उसके बाद में आपने range extender को connect किया, यानि कि आपने तीन work यहां पर किया, लेकिन यही अगर आपके पास में M देना पड़ेगा, बाकी जो दोनों, तीनों, चारों जो भी नोट सापके रहते हैं, वो इसे से आपको सारी connectivity ले लेते हैं, जिसके चलते हैं, आपको बहुत ही smooth, आपको network की connectivity मिल जाती है, speed आपको proper मिल जाती है, और normally में क्या होगा, router आपने जो लगाया, router के साथ में जो extended truck speed आएगा, वो आपको पूरा 100% मिलेगा, लेकि जब router 1 से जब आप उसको router 2 में आप लेके जाएंगे, यानि कि आपने जैसे एक hall में लगा दिया, एक आपने garden की तरफ में लगा दिया, बट जब आपका wifi router एक रूम, आपका कहीं एक, मालीजे आपका जो gallery है, उसके आपने लगाया, वहां तक जब net देगा, फिर उसके बाद में तीसरे तक जाएगा, तो आपको speed मिलेगी, नॉर्मली 20% तक ही आप speed bear कर पाएंगे, लेकि इसमें ऐसा नहीं होता है, क्योंकि ये अलग अलग channel को search करता है, और उस channel पे आपको correct path आपको show करता है, जिससे चलत जिससे कि आप किसी भी घर के किसी भी कोने में बैठे होते हैं, वहां से आप net full speed के साथ आप access कर सकते हैं, और दोस्तों, ये अलग-अलग series, अलग-अलग आपको range के according मिलता है, जस्ट एक नॉर्मल अगर मैं आपको example दूं, तो जैसे D-Link का एक आता है, या आप मालीजे Google क Wi-Fi करके आता है, 7900 के अप्रोक्स आएगा, मैं description में link दे दूंगा, आप चाहिए तो वहां जाके देख सकते हैं, अभी उसमें, जैसे मालीजे Google में क्या होगा, कि आपको तीन नोट्स मिलते हैं, ठीक है, एक नोट का जो एरिया होता है, वहता है 1500 स्कार फिट, तो आपको 3 मिलेंगे, तो आपको 4500 स्कार फिट, तो 4500 स्कार फिट में, वह आपको पूरा का पूरा coverage देगा, यानि कि आपको seamless connectivity मिलेगी, आपको कहीं lag देखने को नहीं मिलेगा, तो दोस्तों, मैं एक ही बात आप लोगों को बोलता हूं कि जैसे अगर आप range extender बगार आप लगाते ह करना चाहता हूं, तो आप दोस्तों इसको लगा सकते हैं, और यह आपको full spirit प्रोवाइड करेगा, दोस्तों आशा करता हूं कि जो मैंने आप लोगों को इस home wifi या mesh wifi के बारे में बताया, आपको समझ आया होगा, अगर आप लोगों को कुछ इसमें सवाल है, कुछ आईये, और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर,